हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सबका फिर से अपने YouTube channel sunrising class sunrising story teller पर। और आज हम आपको यहाँ पर एक कक्षा बीए में जो एक कविता है जिसका नाम है Hunger, jayanta mahapatra ने इसको लिखा है, उसका एक्सप्लेनेशन करेंगे, हिंदी में आपको बताएंगे। यह कविता 1976 में प्रकाशित हुई थी। इसे लिखने वाले jayanta mahapatra जो फॉरमोस्ट पोएट हैं भारत के, 22 अक्टूबर 1928 को पैदा हुए थे वो कटक में। अगर इसकी बात करें तो यह पहले कवि हैं जिन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था अंग्रेजी में। अंग्रेजी में साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाले jayanta mahapatra पहले कवि हैं। अगर इनकी फॉरमोस्ट पोएम की बात की जाए, सबसे अच्छी कृति की बात की जाए तो एक रिलेशनशिप नामक कविता है जो 1980 में प्रकाशित हुई थी। वो इनकी सबसे बेहतरीन और सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कविता है। jayanta mahapatra एक फिल्मकार भी रहे हैं, बहुत सारी कहानियाँ लिखी हैं इन्होंने। तो हम इनकी इस पोएम कविता जिसका नाम है Hunger, जो बीए क्लासेस में है, इसको एक्सप्लेनेशन के साथ बताएंगे। तो और पूरा प्रयास रहेगा हमारी तरफ से कि आप सबको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आए। हम वर्ड बाय वर्ड बताते चलेंगे। यह कविता एक ऐसी कहानी है जहाँ पर Hunger का मतलब भूख होता है। हमारे शरीर में भूख दो प्रकार की होती है, जैसा कि आप जानते हैं। एक तो भूख जो पेट में लगती है, जो हमें ऊर्जा देती है, और एक भूख होती है हवस, जो हमें बेचैन कर देती है। भूख दोनों ही बिल्कुल बेचैन करने वाली हैं। अगर व्यक्ति को भूख लग रही है पेट वाली तो उसे बेचैन कर देगी, उसे जीने नहीं देगी, उसे लगातार परेशान करती रहेगी। अगर भूख उसके अंदर हवस वाली है तो जब तक वह शांत नहीं हो जाती वह भी उसको परेशान करती रहेगी। हम ऐसी ही भूख का वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं, कवि ने लिखा है, बड़े ही ऐसे चित्रात्मक ढंग से इस कविता को प्रस्तुत किया है उन्होंने। इस कविता में एक स्टोरी, मतलब स्टोरी या नैरेटर है जो कविता को स्टोरी बता रहा है, और दूसरा मुख्य पात्र इसका कविता में एक मछुआरा है, और तीसरा मुख्य पात्र उसकी बेटी है जो 15-16 बरस की बेटी है, अभी कम उम्र की बेटी है। तीनों लोग इस कविता के मुख्य पात्र हैं। तो यहाँ बता दें कि मछुआरा समुद्र के किनारे जाल लेकर मछली पकड़ रहा है, और यही काम करते समय उसकी नज़र एक व्यक्ति पर पड़ती है जो वहाँ पर घूम रहा है, जो कि एक स्टोरी टेलर है, जो कहानियाँ बताता है। मछुआरे को उस दिन कोई मछली नहीं मिली।
और जो वहाँ पर कहानीकार है, जो वक्ता है, वो वहाँ पर अपनी शाम बिताने के लिए आया है और वह उस मछुआरे से आकर पूछता कि कोई वैश्यालय पास में है या नहीं है। मछुआरे के पास आज मछली नहीं है तो उसके पास खतरा है कि उसे आज भोजन भी मिल पाएगा या नहीं, उसकी बेटी भूखी ना रह जाए। इसलिए मछुआरा अपनी बेटी की पेशकश उससे करता है, कहता है कि मेरी बेटी है जो अभी छोटी ही है, आप चाहो तो उसके साथ शाम बिता सकते हो। कारण ये था कि मछुआरे को इतनी ऐसी भूख थी कि उसे लग रहा था कि अगर आज भूख नहीं मिटती है ये, या अगर आज भोजन नहीं मिला खाने को तो मेरी बेटी भी और मैं भी भूखे रह जाएंगे। तो चलें कविता का आनंद लेते हैं। It was hard, बड़ा मुश्किल था, टू बिलीव विश्वास करना, the flesh was heavy on my back. The flesh का मतलब मांस होता है, लेकिन यहाँ पर फ्लैश का मतलब चमक यानी हवस से है। सेक्सुअल डिजायर है व्यक्ति के अंदर, उसके अंदर जो प्रवक्ता मतलब जो वक्ता है हमारा बता रहा है, वो कह रहा है the flesh was heavy on my back. वो बता रहा है कि हवस का जुनून मेरे सिर पर सवार था। वो कह रहा है कि हवस मेरे सिर पर छाई हुई थी। The fisherman said, तब मछुआरे ने कहा, विल क्या, you have her, क्या तुम have her मतलब उस लड़की के साथ सोना चाहोगे। मछुआरे ने पूछा उस व्यक्ति से, वक्ता से, नैरेटर से, क्या क्या आप मेरी बेटी के साथ सोना चाहोगे। केयरलेसली, लापरवाही से, बड़ी लापरवाही से उसने कहा, क्या आप मेरी बेटी के साथ आनंद करना चाहोगे, समय बिताना चाहोगे। ट्रेलिंग माने खींच रहा, his nets अपने जाल को, एंड his nervous अपनी निराशा को भी खींच रहा। नर्वस है, बिल्कुल बहुत नर्वस है, निराश है बहुत ज़्यादा। एज थॉट his words, अपने शब्दों के बारे में सोच रहा है। फिर है साइंटिफाइड the purpose, उद्देश्य को शुद्धि करते हुए या बताते हुए, विद विद जिसका ही उसने फेस्ड सामना किया हिमसेल्फ स्वयं। एक ऐसे उद्देश्य के बारे में उसने अपने उस नैरेटर से बताया जिसका सामना उसने खुद ही किया है। ऐसा मैंने देखा, his white born trace his eyes, his white born trace उसकी भूख को, his eyes उसकी आंखों में। नैरेटर बताता है कि मैंने मछुआरे की आंखों में उसकी भूख को देखा था। दोस्तों, बिना लापरवाही किए ही उस व्यक्ति ने, मछुआरे ने अपनी बेटी उसको पेश कर दी कि आप इस मेरी बेटी के साथ सोना चाहोगे। तो तब नैरेटर कहता कि मैंने उसकी आंखों में भूख देखी थी, ऐसी भूख जिसकी वजह से उसने कोई शर्म नहीं की अपनी बेटी को देने में। I followed him, मैं पीछे पीछे चल पड़ा। नैरेटर कह रहा कि मैं उसके पीछे पीछे चल पड़ा। अक्रॉस आर पार the sprawling बिखरी हुई सैंड्स, रेत के आर पार, वह बिखरी हुई रेत पर चल रहा है अपने जालों को लेकर, और मछुआरे मछुआरे के पीछे पीछे नैरेटर भी उसके साथ साथ जा रहा है, उसके पीछे पीछे चल रहा है। My mind thumping, my mind मेरा मस्तिष्क, मेरे विचार, थम्पिंग कह रहा कि मतलब मेरा दिमाग फुदक रहा था।
In the flesh as ceiling, flesh as ceiling, उछल कूद कर रहा था हवस की वजह से, जो सेक्सुअल डिजायर थी उसकी वजह से मेरा दिमाग उछल कूद कर रहा था। होप, उम्मीद थी, ले पर है शायद इन बर्निंग, जल रहा है द हाउस, घर, I lived in, जिसमें मैं रहा। वो कह रहा है नैरेटर यहाँ पर कि मुझे तो ऐसा लग रहा था कि जिस घर में मैं, जिस कमरे में मैं पहुँचा, झोपड़ी में मैं पहुँचा, वो जल रही हो। साइलेंस माने शांति ने ग्रिप्ड जकड़ लिया माई स्लीव्स, मेरी बाहों को। His body, उसका शरीर, मछुआरे का शरीर, क्लाड एट द फोर्थ, क्लाड खरोंच लगी एट द फोर्थ, सामने से, आगे से। वो बता रहा है कि मछुआरे का शरीर बिल्कुल कमज़ोर सा दिख रहा था, खरोंच जैसा लगा, छिला हुआ सा दिख रहा था। His old nets, उसके जो पुराने जाल थे, हैड ओनली ड्रेग्ड अप, उठाकर लाया था, फ्रॉम the सी, समुद्र से। बता रहा है नैरेटर यहाँ पर कि आज मछुआरे के पास कुछ भी नहीं था, केवल अपने पुराने जालों को ही खींच करके उठा करके वो लाया है। दरअसल उसको आज मछलियाँ नहीं मिली हैं और इसी वजह से उसने अपनी बेटी की पेशकश नैरेटर से की है। The flickering dark, flickering होता चंचल, चंचल डार्क अंधेरे में, हिज हट उसकी झोंपड़ी, ओपनड खुली, लाई के बाउंड जख्म की तरह। नैरेटर कह रहा है कि मुझे तो ऐसा लगा कि उसकी झोंपड़ी भी उस चंचल से अंधेरे में एक जख्म जैसी नजर आ रही थी। The wind was आई, हवा की तरह चल रहा था मैं। And the days and night before, रात दिन का तो पता भी नहीं चला उसे। वो कह रहा था कि मुझे रात दिन का कोई अनुमान नहीं था, मैं तो बस हवा की तरह तेजी से चल रहा था, क्योंकि उसके अंदर हवस भरी हुई थी, दिमाग में हवस ही थी बस। पाम ताड़ के फ्रंट्स पत्तों ने स्क्रैचेज खींच खरोंच दिया माई स्किन मेरी त्वचा को। वो कह रहा जब मैं झोपड़ी के अंदर गया तो मेरी त्वचा को भी पत्तियों ने खरोंच दिया। इनसाइड the sac, sac होती है छोटी कुटी, जब मैं इनसाइड अंदर की ओर गया छोटी कुटी के, तो पत्तों ने, करतल या ताड़ के पत्तों ने मेरे शरीर को खरोंच दिया था। An oil lamp, oil lamp, एक पुराना सा ऑयल लैम्प, तेल का दीपक, स्प्लेड द आवर्स, जल रहा था। स्प्लेड द आवर्स होता है समय पूरा करना, समय पूरा करने का मतलब है कि बहुत धीरे धीरे जल रहा था। बंच the those walls, उन दीवारों पर, उस कमरे की या झोंपड़ी की दीवारों पर एक छोटा सा मिट्टी का दीपक जो तेल भरा हुआ था धीरे धीरे जल रहा था, मतलब स्प्लेड द आवर्स अपना समय पूरा कर रहा था, डिम लाइट से जल रहा था। ओवर एंड ओवर, और इसके ऊपर द स्टिकी चिपका हुआ था, सूट माने कालिख या कार्बन। दरअसल आप सबने देखा होगा जो कार्बन लैंप जलाने के बाद जो दीवार पर चिपक जाता है उस कार्बन की बात यहाँ पर कवि कर रहा है।
कि जो कार्बन होता है, जो जहाँ पर हम डिब्बी या लैंप जलाते हैं और उसके ऊपर जो कालिख लग जाती है उसकी बात कर रहा है। वो कह रहा है crossed the space of my mind, crossed प्रवेश कर गया था द स्पेस अंतरिक्ष में, ऑफ my mind मेरे मस्तिष्क में। वो कह रहा है कि उन दीवारों पर चिपका हुआ जो कालिख थी वो मेरे मन की दीवारों पर चिपक गई थी, यानी उसे घुटन महसूस हो रही थी। इसके बाद एक अगला स्टेंजा बचता है। इसमें कहा है आई मैंने हियर्ड सुना हिम उसको से कहते हुए, मैंने मछुआरे को कहते हुए सुना, यानी स्पीकर कह रहा है कि मछुआरे को कहते हुए सुना, my daughter मेरी पुत्री, she has just turn fifteen, केवल पंद्रह साल की हुई है अभी। फील हर, उसका आनंद लीजिए। I shall be back soon, मैं जल्द वापस लौटूंगा। मछुआरा एक ऐसा बहाना बनाकर चला जाता है, जो एक बहाना लगा, उसने कहा कि मेरी बेटी के साथ आनंद लीजिए, वह अभी केवल पंद्रह बरस की हुई है, मैं बाजार जा रहा हूँ, मैं जल्दी ही वापस लौटूंगा। योर बस, तुम्हारी बस, लीव्स एट नाइन, नौ बजे जाएगी। The sky fell on me, speaker कहता है कि मेरे ऊपर आसमान सा टूट पड़ा था। And a father has exhausted will, पिता की थकी हुई सी छल कपट, बाइल माने तो छल कपट, एक पिता का मैंने थका हुआ सा छल कपट देखा, एक ऐसा छल कपट जो लग नहीं रहा था कि छल कपट भी है, बस छल कपट कर रहा है। छल कपट यहाँ पर दिखाया गया कि वो कह रहा मैं जल्दी लौटूंगा, तुम्हारी बस तो नौ बजे जाएगी, तुम मेरी बेटी के साथ इतने समय तक आनंद लीजिए। तो एक ऐसा छल कपट है जो लग नहीं रहा छल कपट जैसा, लेकिन बस पापा या पिता अपनी तरफ से कर रहा है कि एक छल कपट है। लॉन्ग एंड लीन, लंबी है, लीन कमज़ोर सी है। Her ears were cold as rubber, यहाँ कहा गया है कि उसकी उम्र तो बहुत ही कोमल है, अभी बहुत कमज़ोर उम्र की है वो, बहुत कम उम्र की है। Her ears were cold as rubber, बिल्कुल नाजुक है, कोमल है, रबर जैसी है वो। She opened her like bony legs, अब यहाँ कहा है कि मतलब मछुआरा इतना कहने के बाद शहर चला जाता है। वह व्यक्ति यानी स्पीकर उस लड़की के पास पहुँचता है। सी उसने ओपन खोला हर अपनी बॉर्मी माने कमज़ोर सी लेग्स टांगों को वाइड चौड़ा करके, उस छोटी सी लड़की ने अपनी टांगों को चौड़ा करके खोला। I felt the hunger there, वो कह रहा मतलब स्पीकर की मुझे वहाँ पर भूख महसूस हुई, यानी हवस उसके दिमाग पर चढ़ी हुई थी। द अदर वन, कोई एक चीज़, द फिश मछली जैसी, स्लिदरिंग फिसल करके टर्निंग जा रही थी इनसाइड माने अंदर, और कोई मछली जैसी फिसल के कोई चीज़ अंदर जा रही थी। तो यहाँ पर कवि ने एक ऐसी सिचुएशन को बताया है जिसका मतलब जिक्र भी करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और दोनों जो हवस है या भूख है, एक भूख है, hunger का मतलब दो दो अर्थ रहे हैं यहाँ पर, एक हवस है और एक पेट की भूख है, दोनों की प्रतिपूर्ति यहाँ पर हो रही है और दोनों ऐसी हो रही हैं कि बस व्यक्ति से कुछ भी करा सकती हैं। एक पिता अपनी भूख को ख़त्म करने के लिए अपनी बेटी उसको दे देता है और एक व्यक्ति सारी मर्यादा को छोड़कर एक कमज़ोर सी लड़की के साथ भी अपनी हवस पूरी करने की कोशिश करता है। साथियों, अगर आप इससे सहमत हैं, इसे समझे हैं तो हमको धन्यवाद देना। और हमारी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी कि आपको सारी कविताएं एज it is बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझाई जाएंगी। हम पूरा प्रयास करेंगे अपनी ओर से। कोई कमेंट क्वेरी रही है तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं प्लीज़। अगर आप सब लोग हमसे सहमत हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, ताकि और लोगों तक भी ये सारी सूचनाएं पहुँचें। धन्यवाद।